Trigonometry, very very important chapter. Tenth में ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को, इलेवेंथ में इसका ब्रॉड फॉर्म। बेसिक कॉन्सेप्ट सीखते हैं ट्रिग्नोमेट्री की मीनिंग क्या होती है। ट्रिग्नोमेट्री दो अलग-अलग वर्ड से मिलकर बना होता है, ट्रिगोनोन एंड मेट्रोन। ट्रिगोनोन की मीनिंग होती है ट्रायंगल और मेट्रोन की मीनिंग होती है मेजरमेंट। मीनिंग है ट्रायंगल का मेजरमेंट, यही आपको इस चैप्टर में करना है, जिसे हम ट्रिग्नोमेट्री। ट्रायंगल का मेजरमेंट ही करना है आपको इस चैप्टर में, जिसे हम ट्रिग्नोमेट्री। लेकिन जब बात ट्रायंगल की आती है तो ट्रायंगल वर्ड में क्या-क्या होता है? साइड्स होते हैं और क्या होता है? एंगल्स होते हैं। इसकी मीनिंग हम ये भी कह सकते हैं कि साइड्स और एंगल्स का मेजरमेंट करना ही ट्रिग्नोमेट्री, बात तो एक ही है। ट्रायंगल का मेजरमेंट करें या साइड्स और एंगल्स का मेजरमेंट करें, बात एक ही है। लेकिन जब हम साइड्स और एंगल्स की बात करते हैं और वह भी किसी एक ट्रायंगल में, तो ट्रायंगल के तो बहुत सारे टाइप्स होते हैं। क्या हर एक ट्रायंगल में साइड्स और एंगल्स की कैलकुलेशन हम करेंगे? नहीं, सभी ट्रायंगल्स में साइड्स और एंगल की कैलकुलेशन करना इजी नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात करते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की, तो भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल में तो हमें साइड्स की कैलकुलेशन की जरूरत ही नहीं। क्यों नहीं जरूरत है? क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल में तो तीनों साइड्स इक्वल ही होते हैं। अगर एक साइड दे दिया जाए तो हम रिमेनिंग दो साइड्स की वैल्यू बता सकते हैं। तो ये तो निकल गया। दूसरा साइड क्या होता है? दूसरा साइड होता है आइसोस्केल्स ट्रायंगल। आइसोस्केल्स ट्रायंगल में क्या होता है भाई, इसमें दो साइड्स इक्वल होते हैं। तो थ्री साइड्स में अगर दो साइड इक्वल एक ही हमें दे दिया जाए और एक दूसरा दे दिया जाए, तो क्योंकि एक दूसरे के इक्वल होगा वो भी हम इजीली बता सकते हैं, तो ये भी हम नहीं कैलकुलेट करेंगे। तीसरा जो ट्रायंगल होता है थर्ड टाइप का, वो होता है स्केलन। भाई स्केलन में अगर हमें कोई भी दो साइड्स दे दिया जाता है तो तीसरे साइड की वैल्यू तो डायरेक्ट निकाल ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि स्केलन में किसी साइड की कैलकुलेशन करने के लिए हमें उसके एरिया की जरूरत है, और यहाँ हम एरिया की बात नहीं, हम केवल साइड्स और एंगल्स की बात कर रहे हैं, इसीलिए स्केलन ट्रायंगल को भी हम यहाँ कंसीडर करने वाले नहीं। नेक्स्ट ट्रायंगल कौन सा आता है? नेक्स्ट ट्रायंगल आता है right angle triangle. Right angle triangle जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है, और एक साइड हाइपोटेन्यूज होता है, एक बेस होता है और एक परपेंडिकुलर। ये ठीक है। क्यों ठीक है? क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल में साइड्स की कैलकुलेशन करने के लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है, hypotenuse square equal to perpendicular square plus base. क्योंकि केवल राइट एंगल ट्रायंगल में ही साइड को कैलकुलेट करने का फार्मूला बताया जाता है, इसीलिए हम ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर में राइट एंगल ट्रायंगल के बेस पर ही साइड्स एंगल्स की मेजरमेंट को करने वाले। और सभी ट्रायंगल्स में साइड को कैलकुलेट करने का डायरेक्ट फार्मूला हमारे पास नहीं होता, एरिया के बेस पर इन्हें कैलकुलेट करने का फार्मूला बताया जाता है, इसीलिए हम राइट एंगल ट्रायंगल को ही। लेकिन राइट एंगल ट्रायंगल के लिए आपको दो बातें यहाँ सीख लेनी चाहिए। एक तो ये कि अगर हम एक ट्रायंगल इस तरह से बनाते हैं ABC, right angle triangle है तो एक एंगल तो 90 डिग्री होना ही चाहिए। अगर हम एंगल सी को कंसीडर कर रहे हैं जिसे हम थीटा मानते हैं, तो 90 डिग्री के साथ जो एंगल बनता है और उससे रिलेटेड जो साइड बनता है उसे बेस कहा जाता है, और बेस के ठीक अपोजिट इसके साथ जो साइड बना होता है, अपोजिट कहें या साथ में कहें, हम उसे कहते हैं परपेंडिकुलर। और जो सबसे लंबी साइड होती है उसे हम कहते हैं हाई। लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि हर एक राइट एंगल ट्रायंगल में एंगल सी को ही थीटा माना जाए। ये भी तो पॉसिबल है कि मान लो एक कोई ट्रायंगल ऐसा बनाया गया जिसमें एक तो राइट एंगल ट्रायंगल 90 डिग्री दिया ही गया है, एबीसी यहाँ है, लेकिन अब हमने इस ए एंगल को थीटा मान लिया, और अगर हम अब इस ए एंगल को थीटा मानते हैं तो 90 डिग्री के साथ जो ये एंगल बना उससे रिलेटेड जो साइड होगा उसे बेस कहेंगे। मीनिंग अब हम ए बी साइड को बेस कहेंगे और उसके साथ वाली साइड को हम क्या कहेंगे, परपेंडिकुलर। और जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी, जो सबसे बड़ी साइड की वैल्यू होगी, उसे हम कहेंगे हाइपोटेन्यूज। तो एंगल दोनों दिए जा सकते हैं, दोनों तरीके के एंगल्स के बेस पर हमें कैलकुलेशन करने के लिए कहा। देखना हमें है कि किस एंगल के बेस पर हमसे कैलकुलेशन करने के लिए कहा गया, उसी के अकॉर्डिंगली हम बेस, परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज। चल आगे चलते हैं। इससे अधिक ट्रायंगल्स नहीं बनेंगे किसी क्वेश्चन के सॉल्यूशन।
ट्रिग्नोमेट्री में हम सिक्स वर्ड्स यूज करने वाले हैं, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. ये सिक्स वर्ड्स होते हैं जो हम ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर में यूज करते हैं, लेकिन विदाउट एंगल्स इनकी कोई मीनिंग नहीं। ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन हमेशा एंगल के साथ ही डिफाइन किए जाते हैं। आप साइन के साथ, कॉस के साथ, टेन के साथ, कॉट के साथ, किसी भी इन वर्ड के साथ कोई भी वैल्यू लिखते हैं वो वैल्यू एंगल ही माना जाता है। अगर आपने लिख लिया कॉस टू एक्स तो टू एक्स एंगल है, cos A x plus B तो A x plus B angle है। इसके साथ हम जो भी वैल्यू लिखते हैं वो एंगल ही माने। अगर हमने मान लो एक ट्रायंगल ये यूज किया है ए बी सी, हम क्योंकि इस पूरे ट्रिग्नोमेट्री में राइट एंगल ट्रायंगल ही डिस्कस करने वाले हैं, ये एंगल हमने मान लिया है थीटा। अब अंडरस्टूड हम थीटा के बेस पर बात करने वाले हैं। थीटा के बेस पर अगर हम बात करने वाले हैं तो इसे हम बेस कह देंगे, इसे परपेंडिकुलर कह देंगे और इसे हम हाइपोटेन्यूज। शॉर्ट में अगर आप चाहें तो हाइपोटेन्यूज को एच से डिनोट कर लें, परपेंडिकुलर को पी से डिनोट करें और बेस को पी। अगर हम इस एंगल थीटा को ही कंसीडर करने वाले होते हैं तो ट्रिग्नोमेट्रिकल जो वर्ड्स थे वो अब इन एंगल्स के साथ यूज किए जाएँगे, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस हैं जिसे आप इस पूरे चैप्टर में यूज करने वाले हैं, और ना केवल टेंथ में, आगे जब भी आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ें किसी भी सिलेबस के अकॉर्डिंगली, किसी भी स्टैंडर्ड में, आप इन्हीं सिक्स को, इन सिक्स को यूज करने से पहले दो वर्ड्स इससे रिलेटेड आपको सीख लेना चाहिए। एक वर्ड होता है कोरेशियोज और दूसरा वर्ड होता है रेसिप्रोकल। कोरेशियोज क्या होते हैं? रेसिप्रोकल वर्ड जो साथ वाले होते हैं उन्हें कोरेशियोज कहा जाता है। जैसे एक ही स्कूल में जो बॉयज गर्ल्स साथ में पढ़ते हैं, क्या कहा जाता है उस स्कूल को? को एजुकेशन। एक ही मूवी में जो साथ काम करने वाले एक्टर्स होते हैं उन्हें कहा जाता है को स्टार्स। तो यहां आप चेक करें कौन कौन से दो हैं जो साथ साथ हैं। कौन कौन है? साइन कॉस साथ में है, टेन कॉट साथ में है, सेक कॉसेक साथ में है। तो इनकी इसकी मीनिंग ये वर्ड्स ये जो साथ साथ यूज हुए हैं ये कोरेशियोज। साइन और कॉस एक दूसरे के कोरेशियोज कहे जाते हैं, टेन कॉट कोरेशियोज कहे जाते हैं, सेक कॉसेक भी एक दूसरे।
तो को रेशियोज में दो वर्ड्स हमें मिले, कौन कौन से? पहले पेयर में साइन थीटा कॉस थीटा मिला, दूसरे पेयर में हम पाएँगे टेन थीटा कॉट थीटा, और तीसरे पेयर में हम पाएँगे सेक थीटा कॉसेक थीटा। ये थ्री पेयर। रेसिप्रोकल वर्ड क्या होता है? रेसिप्रोकल के मीनिंग रिवर्स, अपोजिट, वन के डिवीजन फॉर्म। मैंने कहा टू का reciprocal two, one by two, five का reciprocal one by five, three का reciprocal one by three, x का रेसिप्रोकल वन बाई एक्स। तो अब इन सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस में, फंक्शंस क्यों होगा? क्योंकि एंगल इनके साथ यूज होगा। कौन कौन से हैं जो एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं? सभी एक्सट्रीम एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। कौन कौन है? साइन और कॉसेक है के रेसिप्रोकल, कॉस और सेक है। ये देखें, मैं एक इस तरह से लाइन बना दे रहा हूं, साइन और कॉसेक है, और कौन है? कॉस और सेक है, टेन और, ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल। यहां मैं पेयर्स लिख दे रहा हूं, साइन थीटा कॉसेक थीटा एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। तो इससे आप अगर चाहें तो साइन थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं वन बाई कॉसेक थीटा और cosec theta equals to one by sine. और कौन है? कॉस और सेक एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, कॉस थीटा सेक थीटा। इससे अगर आप चाहें तो कॉस थीटा की वैल्यू लिख लेंगे वन बाई सेक थीटा और सेक थीटा की value one by cos theta. Tan और कॉट एक दूसरे के reciprocal, tan theta cot theta, एक पेयर ये मिला। और इससे अगर आप चाहें तो tan theta equals to one by cot theta और cot theta equals to one by tan. अब जरा सोचिए थोड़ी देर के लिए कि अगर हमें केवल साइन कॉस टेन की वैल्यूज दी जाए तो आगे की वैल्यूज तो हम रेसिप्रोकल करके निकालें। साइन थीटा की वैल्यू अगर आपको टू दे तो कॉस सेक थीटा क्या होगा? One by two. Cos theta की वैल्यू फाइव है तो सेक थीटा क्या होगा? One by five. Tan theta three है तो कॉट थीटा क्या होगा? वन बाई थ्री। रेसिप्रोकल का क्वेश्चन ये रेज हुआ कि ये जो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस हैं एंगल थीटा के लिए हमने मान लिया है, ये ट्रायंगल के साइड से कैसे कनेक्ट होंगे? ट्रायंगल के साइड्स क्या क्या होते हैं? हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर और बेस। कैसे कनेक्ट होते हैं और वैल्यूज कैसे निकालते हैं?
हम राइट एंगल ट्रायंगल में एक फार्मूला जानते हैं साइड्स निकालने के लिए, hypotenuse square equals to perpendicular square plus base, तो पाइथागोरस ने, पाइथागोरस कहा जाता है। तो अब ये कनेक्ट कैसे होंगे trigonometrical functions right angle triangle के साइड्स में, जरा देखें एक एग्जांपल से। हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ मान लिया है कि 90 डिग्री हमने बी के लिए लिख दिया, ए और यहाँ सी लिखा है और सी को हमने मान लिया थीटा। अब ये अंडरस्टूड है कि जो बी सी है वो क्या कहा जाएगा, बेस कहा जाएगा, जिसे हम शॉर्ट में बी कह रहे हैं। ए बी क्या कहा जाएगा, परपेंडिकुलर। ए बी को परपेंडिकुलर कहेंगे जिसे हम शॉर्ट में कहेंगे, और ए सी को हाइपोटेन्यूज जिसे हम शॉर्ट में एच सी। जैसा मैंने कहा कि अगर हम इन ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस की वैल्यूज इस ट्रायंगल में कैलकुलेट करना चाहते हैं जिसमें हाइपोटेन्यूज परपेंडिकुलर बेस हैं, उसमें आप केवल थ्री की वैल्यूज जान लें, रिमेनिंग थ्री की वैल्यू आ जाए। कौन कौन से थ्री जान लें भाई, साइन थीटा की वैल्यू जान लें, कॉस थीटा की वैल्यू जान लें और टेन थीटा की वैल्यू, रिमेनिंग थ्री रेसिप्रोकल। एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं, उसे अलर्ट रखें। आगे तो बहुत सारे इसके लिए स्लोगन है, लेकिन एक बड़ा छोटा सा बड़ा सिंपल, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, वर्ड अच्छा लगा हो। पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान, इनको हमने डिवीजन फॉर्म में अलग अलग कर दिया। जरा देखिए, अब जो पहला है पार्ट उसको साइन के साथ मिला दें, जो दूसरा पार्ट है उसको कॉस के साथ कर दें, और जो तीसरा है उसे टेन के साथ। तो ये trigonometrical functions right angle triangle के साइड्स के बेस पर कैलकुलेट। समझे मैं क्या कर रहा हूं? पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, इसमें एक एक रेशियो निकाल दें अलग अलग। क्या क्या निकाला आपने? पी बाई एच आप दे दें साइन को, एंगल थीटा है तो एंगल थीटा के लिए sine theta, P by H आप निकाल दें कॉस के लिए, ये कॉस थीटा हो गया, एंगल थीटा है, और पी बाई बी आप निकाल लें टेन के लिए तो ये टेन थीटा हो गया। ठीक, और ये हम श्योर हैं, अभी मैंने कहा साइन कॉस टेन की वैल्यू अगर आप जानते हैं तो इसका रेसिप्रोकल तुरंत निकल क्या कॉस एक्स और बट अब साइन थीटा के जगह पर हमने फार्मूला लिख लिया P by H. P by H क्या है? परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज। का शॉर्टकट ट्रिक आपको बताया गया अभी। हम शॉर्ट में क्या कहेंगे? कॉस थीटा के लिए फार्मूला हमें क्या मिला? B by H, base by hypotenuse. और टेन के लिए हमें क्या मिला? P by B, perpendicular by base. और अगर साइन कॉस टेन की वैल्यू आप पा चुके हैं तो तुरंत आप चेक कर सकते हैं यहीं कि कॉसेक थीटा का फार्मूला क्या होगा। कॉसेक थीटा का फार्मूला होगा H by P, P by H का उल्टा। और सेक थीटा का फार्मूला क्या होगा? H by B, hypotenuse by base. और कॉट थीटा का फार्मूला होगा पी बाई पी। तो रिमेनिंग थ्री ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस की वैल्यूज आपने कर। अगर ये लर्न करना मुश्किल, अगर ये लर्न करना इजी नहीं हो तो एक दूसरा वर्ड पढ़ते हैं। चलो जी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तौले। और अच्छा है, देखिए क्या कहा मैंने, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, एच एच बी हर हर बोले, सोना चांदी तौले, सोना एस चांदी सी तौले टी हो गया। मीनिंग ये है साइन थीटा के लिए, ये है कॉस थीटा के लिए और ये है टेन थीटा। बात वही जो यहां आपने लिखा है, वहां आपने क्या कहा था? पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। यहां मैंने क्या किया, कुछ और बढ़ा दिया। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले साइन कॉस टेन, सब कुछ आ गया। तो इसकी मीनिंग यह है कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में अगर साइड्स की इंफॉर्मेशन दी गई हो तो हम सभी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस की वैल्यूज निकाल सकते हैं। और अगर किसी राइट एंगल ट्रायंगल में साइड्स की पूरी वैल्यू ना भी दी जाए तो भी हम पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लेंगे। अब जरा एक एग्जांपल देखते हैं और अच्छी तरह से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मान लें किसी एक क्वेश्चन में कहा गया, हमने राइट एंगल ट्रायंगल यही कंसीडर किया, A B equals to four centimetre, B C equals to three centimetre, केवल ये दो दिए गए। Find all trigonometrical functions, functions या वैल्यूज आप लिख दें, बात एक ही है, all trigonometrical values with angle theta.
Meaning sine theta, cos theta, tan theta, ये सारे आपको। अब जरा देखें क्या हमें इस राइट एंगल ट्रायंगल के तीनों साइड्स गिवन है? नहीं, साइड्स गिवन नहीं है। अब साइड्स गिवन नहीं है तो साइड तो हम निकाल ही सकते हैं। कैसे? Hypotenuse square meaning AC square, हम फार्मूला जानते हैं, AC square equals to A B square plus B C square. अब एच स्क्वायर, ए सी को हम कह रहे हैं H, H square equals to A B की वैल्यू क्या गिवन है? फोर का स्क्वायर प्लस बी सी की वैल्यू है थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, सिक्सटीन और nine twenty five. Therefore H equals to क्या हुआ? Root twenty five equals to five, meaning hypotenuse अब हमारे पास फाइव आ गया। अब हमें तीनों साइड्स मिल चुके हैं, एंगल थीटा दिया गया है, साइड्स दे दिए गए, एंगल दे दिया गया, सभी ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज आप निकाल सकते हैं थीटा के साथ। बताते रहें साइन थीटा, जब भी आप ये वीडियो देखें पॉज करें और उन एंगल्स को खुद बता करके अपने रजिस्टर पर लिखें। जब आप लिख लें उसके बाद वीडियो स्टार्ट करें और फिर अपनी कैलकुलेशन इससे मैच करें। साइन थीटा के लिए फार्मूला पी बाय एच, अब पी बाय एच की मीनिंग यहाँ मैं वैल्यूज लिख दे रहा हूँ फोर थ्री फाइव, ये आप भी लिख लिया करें जिससे आपकी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। तो पी बाय एच है तो पी बाय एच के अकॉर्डिंगली फोर बाई फाइव हो गया आंसर। कॉस थीटा के लिए क्या हुआ? B by H meaning three by five. Tan theta के लिए क्या हुआ? बी बाई बी, पी क्या है फोर, बी क्या है हो गया। और अगर इन थ्री वैल्यूज को आप कैलकुलेट कर चुके हैं तो कॉसेक थीटा भी आप बता सकते हैं इजिली। कॉसेक थीटा क्या होगा? H by P sine theta का reciprocal that is five by four, और सेक थीटा कॉस थीटा का रेसिप्रोकल एच बाई बी, और एच बाई बी के अकॉर्डिंगली यह हो जाएगा फाइव बाई थ्री, और टेन थीटा का reciprocal cot theta equals to B by P, ये हो गया थ्री बाई। एक फार्मूला बनाएंगे, दूसरे का रास्ता दिख जाएगा। ट्रिग्नोमेट्री में यही एक फार्मूला बनाएंगे, एक ही स्टेप आगे बढ़ेंगे, अगला स्टेप आपको दिख। अब हमें ये तो इस तरह से किसी भी ट्रायंगल में right angle triangle, right angle triangle क्यों मैं बार बार एक वर्ड यूज कर रहा हूं, क्योंकि इसमें साइड्स की कैलकुलेशन के लिए हमारे पास फार्मूला है किसी एरिया के जरिए। और किसी ट्रायंगल को हम क्यों इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि उसमें साइड्स हम कैलकुलेट डायरेक्ट नहीं कर सकते, उसके लिए पहले हमें एरिया, ठीक है। तो ये हम तरीका यूज करेंगे और इसके कैलकुलेशन इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे। एक किसी दूसरे एग्जाम्पल में देखते हैं और मान लें एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको इस तरह, ये 90 डिग्री है, ए बी, एंगल ए के लिए हमने पूछा, एंगल ए थीटा के लिए मैं सभी ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज को पूछ रहा हूं। और इसमें जब एंगल ए हुआ तो ये हो गया बेस, जिसे हम शॉर्ट में बी कहेंगे, ये हो गया परपेंडिकुलर, जिसे हम शॉर्ट में पी कहते हैं, और नेक्स्ट हो गया हाइपोटेन्यूज, सबसे बड़ी वैल्यू यही होती है, हम एच। मान ले इस ट्रायंगल में कह दिया गया if A B equals to 5, B C equals to 12, find all trigonometrical values with angle theta. ये हमसे पूछा। क्वेश्चन वही है, केवल एंगल चेंज कर दिया गया और साइड्स की इंफॉर्मेशन। तो सबसे पहला हमारा काम क्या है? पहला काम यह है कि हम सभी साइड्स की वैल्यूज कैलकुलेट करें। सबसे पहले हमें ये, क्योंकि साइड्स जब तक आएंगे नहीं तब तक हम कैलकुलेशन कर नहीं सकते ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज की। अब हाइपोटेन्यूज हमसे पूछा गया है, हम ये जानते हैं hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square, लेकिन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या गिवन है? परपेंडिकुलर की मीनिंग बीसी की वैल्यू है 12, 12 का स्क्वायर और बेस है ए बी 5 का स्क्वायर। 12 का स्क्वायर होता है 144, 5 का स्क्वायर है 25, meaning hypotenuse square equals to हो गया 169, therefore h equals to root 169, क्योंकि ये हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर है, ये हुआ 13, प्लस माइनस 13 नहीं क्योंकि साइड माइनस नहीं हो। तो हाइपोटेन्यूज अब आपके पास आ गया जिसे हम एसी कहेंगे 13। सभी ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज कैलकुलेट करना है, लेकिन हम ये जानते हैं, अभी मैंने आपको बताया अगर हम साइन कॉस टेन की वैल्यू कैलकुलेट कर लें तो रिमेनिंग, और इसे कैलकुलेट करने के लिए फिर फार्मूला मान लो भूल गए, कोई फर्क नहीं पड़ता, रफ पर आप तुरंत लिखें, भाई पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, खूब भूलें कोई दिक्कत नहीं है, सबके लिए आप लगाते चले जाएं। अब साइन थीटा ये हमने लिख दिया, लेकिन अब जरा देख ले थीटा एंगल यहां है, ए के पास है, उस थीटा एंगल के लिए परपेंडिकुलर क्या है, बीसी है, बीसी हुआ 12, बी बाई एच का फार्मूला तो हमने लगाया, लेकिन यह हुआ 12 बाई 13 कॉस थीटा के लिए बेस बाई हाइपोटेन्यूज, बेस हुआ ए बी और ए बी की वैल्यू है फाइव बाई थर्टीन, बेस हुआ फाइव और हाइपोटेन्यूज थर्टीन, तो फाइव बाई थर्टीन। और टेन थीटा के लिए बाई बी, जिसे हम लिख सकते हैं B perpendicular, perpendicular B C है, मीनिंग ट्वेल्व बाई बेस फाइव। ये हमें ध्यान रखना है कि किस एंगल को पूछा गया है, किस एंगल के बेस पर रिमेनिंग साइड्स और वैल्यूज क्या हैं, किसे कैलकुलेट करना है वो हमें। अगर साइन कॉस टेन की कैलकुलेशन आप कर चुके हैं तो आप इससे कॉसेक थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं, सेक थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं और कॉट थीटा की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। कॉसेक थीटा क्या होगा, डायरेक्ट मैं लिख दे रहा हूँ थर्टीन बाई ट्वेल्व, क्योंकि साइन का रेसिप्रोकल। सेक थीटा होगा थर्टीन बाई फाइव और टेन थीटा हो जाएगा फाइव बाई टू। इस तरह से किसी भी ट्रायंगल में किसी भी एंगल के लिए पूछा जाए, आप अगर साइड्स गिवन है तो डायरेक्ट, साइड्स गिवन नहीं है तो पहले साइड्स निकालें, उसके बाद कैलकुलेशन। जैसा मैंने कहा कि एक फार्मूला बनाएंगे, दूसरा खुद देखें, दूसरा फार्मूला जरा देखें एक बात, टेन थीटा का फार्मूला है पी बाई बी, जरा समझें इसे। अगर हम न्यूमरेटर को एच से डिवाइड कर दें, डिनोमिनेटर को भी एच से डिवाइड कर दें, कर ही सकते हैं। न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को किसी भी वैल्यू से आप डिवाइड कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, फ्री है। पी बाई एच किसका फार्मूला होता है भाई, पी बाई एच होता है तो साइन थीटा का फार्मूला, और बी बाई एच क्या होता है, कॉस थीटा का फार्मूला। इसकी मीनिंग टेन थीटा का एक फार्मूला हमारे पास आ गया, क्या, साइन थीटा बाई। और अगर ये टेन थीटा का फार्मूला हम पा चुके हैं तो कॉट थीटा का फार्मूला क्या होना चाहिए, कॉट थीटा टेन थीटा का रेसिप्रोकल होता है, तो हम इसे लिख सकते हैं कॉस थीटा बाई। तो एक दूसरा फार्मूला आ गया टेन और कॉट के लिए, साइन और कॉस के। ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज कैलकुलेशन इस तरह से करते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल को इसलिए यूज किया क्योंकि उसमें साइड्स की कैलकुलेशन कंपैरेटिवली कैलकुलेट करना इजी। हमें केवल ये ध्यान देना है किस एंगल के लिए, क्योंकि उस एंगल के लिए परपेंडिकुलर और बेस चेंज हाइपोटेन्यूज।